Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में class 10th की जो इंग्लिश है फर्स्ट फ्लाइट, उसके first chapter alettertogod के क्वेश्चन आंसर हम देखने जा रहे हैं। तो यह वीडियो उन सभी के लिए ज़रूरी है जो या तो cbse बोर्ड के हैं, एमपी बोर्ड के हैं, राजस्थान बोर्ड के हैं, यानी जहाँ जहाँ पर भी एनसीईआरटी की बुक चलती है उन सभी के लिए ज़रूरी है। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है, what did Lencho hope for, कि लेंचो ने किस बात की उम्मीद की थी। तो लेंचो जो कि किसान था, तो Lencho hoped for a good rain, कि लेंचो को एक अच्छी, अ, वर्षा की उम्मीद थी। As it was much needed for a good harvest, क्योंकि एक अच्छी फसल के लिए इसकी ज़रूरत ज़्यादा थी, इसलिए उसने उम्मीद करी थी कि एक अच्छी बारिश हो जाएगी। अगला प्रश्न है, why did Lencho say that the raindrops were like new coins, कि लेंचो ने ऐसा क्यों कहा कि जो वर्षा की जो बूंदें हैं वो नए सिक्कों के समान थी। जब बारिश हो रही थी तो लेंचो वर्षा की बूंदों को सिक्कों से उनकी तुलना कर रहा था। तो देखिए कैसा वो क्यों कर रहा था। Lencho's crops were ready for harvest, कि लेंचो की जो फसल थी वो, अ, कटने के लिए तैयार थी। As raindrops would help him in getting a better harvest, क्योंकि जो वर्षा की जो बूंद, बूंदें हैं वो उसकी मदद करती एक अच्छी फसल, अ, प्राप्त करने में, क्योंकि अगर बारिश होती तो जाहिर सी बात है फसल और भी अच्छी होती। रिजल्टिंग इन मोर प्रॉस्पेरिटी, और उससे ज़्यादा समृद्धि आती। Lencho compares them with new coins, इसलिए लेंचो जो है वर्षा की बूंदों को ही सिक्कों से वो तुलना उनकी करता है। अगला प्रश्न है, how did the rain change, what happened to Lencho's fields, बारिश कैसे बदल गई और फिर लेंचो के जो खेत है उनका क्या हुआ। तो देखिए इसका उत्तर है, the rain changed into hailstones as a strong wind began to blow and huge hailstones began to fall along with the rain, कि बारिश ओलावृष्टि में बदल गई और एक जैसे ही एक तेज वायु बहना प्रारंभ हुई, बड़े-बड़े जो, अ, जो गोले होते हैं बर्फ के वो बारिश के साथ गिरना प्रारंभ हो गए। हेलस्टोन मतलब कि बर्फ के गोले या फिर आप जो कहते हैं ओलावृष्टि। All the crops in Lencho's field got destroyed because of the bad weather condition. सारी की सारी फसल लेंचो के खेत की बर्बाद हो गई क्योंकि मौसम बिगड़ गया था। ठीक है, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा, What were Lencho's feelings when the hail stopped? Lencho की जो फीलिंग वो कैसी थी जब, अ, जो ओलावृष्टि रुक गई, तब उसकी फीलिंग कैसी थी? यानी कि जब, अ, बारिश समाप्त हो गई, ओले गिरना बंद हो गए, तब लेंचो क्या सोच रहा था? तो देखिए, व्हेन द हेल स्टॉप्ड, जब ओलावृष्टि रुकी, Lencho soul was filled with sadness, कि लेंचो की जो आत्मा है दुख से भर गई। He looked around at his fields and said that even a plague of locusts would have left more than what was left after the hailstorm. उसने अपने खेत को चारों ओर देखा और कहा कि अगर एक दीमकों का झुंड, a plague of locust, a plague of locust का मतलब होता है दीमकों का झुंड भी अगर खेत में आता तो कुछ ज़्यादा छोड़ देता, लेकिन इसने इस जो ओलावृष्टि ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा। He said that they would have no corn that year and they would go hungry. उसने कहा कि उन्हें इस, इस साल कोई फसल नहीं मिलेगी और वो भूखे रहेंगे। He was full of sorrow, वो बहुत ज़्यादा दुखी था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, who or what did Lencho have faith in, what did he do? कि लेंचो का यकीन किसमें था और उसने क्या किया? तो देखिए, Lencho had firm faith in God. Lencho का ईश्वर में बहुत दृढ़ विश्वास था। He believed that God sees everything, even what is deep in one's conscience, and helps everyone in one's problems. कि उसका मानना था कि ईश्वर ह-, हर एक चीज को देखता है और वो ये भी देख सकता है कि किसी के अंतरात्मा में क्या बात चल रही उसको भी वो सुन सकता है और हर किसी की समस्या में ईश्वर उसकी मदद करता है। He wrote alettertogod demanding a hundred pesos from him to sow his field again. इसलिए उसने ईश्वर को ही पत्र लिखा, ईश्वर से डिमांड करी कि उसको सौ रुपये, आप, आप यहाँ की मुद्रा में हम रुपए कह सकते हैं कि सौ रुपए की उसने डिमांड करी ताकि अपने खेतों को फिर से क्या कर सके, बो सके, to sow his field again. अगला क्वेश्चन है, हु रीड्स द लेटर? पत्र किसने पढ़ा? तो पत्र आप सभी को याद है, कहानी आपने सुनी होगी, जो पोस्ट मास्टर था उसी ने पत्र को पढ़ा था। फिर अगला है, what did the post master do then? कि फिर पोस्ट मास्टर ने क्या किया? ये दोनों क्वेश्चन हो सकता है साथ में भी आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए पोस्ट मास्टर ने क्या किया, in order to keep the writer's faith in God alive, कि इस उद्देश्य से कि जो जिसने पत्र लिखा है उसका ईश्वर में विश्वास बना रहे। The post master decided to answer the letter. Post master ने निर्णय लिया कि वो इस पत्र का जवाब जरूर देगा। When he read that Lencho needed 100 pesos, he asked for money from his employees. जब उसने पढ़ा कि लेंचो को तो 100 रुपए की जरूरत है, तो उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। He himself gave a part of his salary. उसने स्वयं भी अपने वेतन का एक हिस्सा दिया। He could not gather the entire amount but managed to send Lencho a little more than half the amount. लेकिन फिर भी वो 100 रुपये इकट्ठे नहीं कर पाया, बहुत पुरानी बात है क्योंकि ये, और उस वो खूब से खूब कितना कर पाया कि, अ, जो 100 के आधे यानी कि पचास, पचास से कुछ ज़्यादा रुपए वो उसको भेजने में कामयाब हो पाया। He put the money in an envelope addressed to Lencho and signed it God. उसने पैसों को एक लिफाफे में रखा और लेंचो का पता लिखा और नीचे साइन क्या कर दिया उसने, गॉड के रूप में उसने साइन कर दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, what Lench-, was Lencho surprised to find a letter for him with money in it? कि क्या लेंचो आश्चर्यचकित था जो उसको पत्र मिला और उसमें चूँकि पैसे भी थे, तो क्या लेंचो आश्चर्य में पड़ गया कि वाह मुझे तो भगवान ने पैसे भेज भी दिए? तो देखिए इसका आंसर है नो। लेंचो को कोई आश्चर्य नहीं हुआ क्योंकि उसको पता ही था कि भगवान उसको पैसे भेजेंगे। No, Lencho was not at all surprised to see the letter from God with money inside it. कि लेंचो बिल्कुल भी आश्चर्यचकित नहीं था जब उसने उस लेटर के अंदर जब पैसे देखे, उसे कुछ भी आश्चर्य नहीं हुआ। His confidence and faith in God was such that he had expected that God would definitely send money and help him out of this situation. उसका विश्वास, उसका आत्मविश्वास और ईश्वर में विश्वास इतना ज़्यादा था कि उसने ये उम्मीद पहले ही कर रखी थी, अ, कि ईश्वर उसकी निश्चित तौर पर मदद करेंगे और उसको पैसे जरूर भेजेंगे। ठीक है, अगला है व्हाट मेड लेंचो एंग्री, किस बात से लेंचो क्रोधित हो गया? तो देखिए, when Lencho opened the letter he saw that there were only 70 pesos in the envelope whereas he had demanded a 100 pesos. जब लेंचो ने पत्र को खोला उसने देखा कि केवल 70 रुपए भेजे हैं जबकि उसने 100 रुपए मांगे थे। The difference in the amount made him angry. जिस अब ये जो अंतर आया पैसों में, इस वजह से उसे गुस्सा आ गया कि ईश्वर तो गलती कर नहीं सकते, वो कम मुझे देंगे नहीं, जितना मांगा था उतना ही देंगे, तो फिर ये क्या हुआ?
अब देखिए अगला प्रश्न है कि who does Lencho have complete faith in, which sentence in the story tells you this. कि लेंचो का किसमें यकीन था और वो कौन से सेंटेंस स्टोरी में आए जो ऐसा बताते हैं। तो देखिए Lencho had complete faith in God, कि लेंचो का पूरा यकीन ईश्वर में था। The sentences in the story that show this are as follows, और कहानी में जो ऐसे वाक्य हैं वो ये निम्न है। देखिए पहला है, but in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. जब तूफान चला गया था, रात हो गई थी, तो लेंचो अपने घर में अपने परिवार वालों के साथ बैठ करके निराश था। तब की बात है ये, वो कह रहे हैं कि सभी के दिलों में जो उस अकेले घर में रहते हैं, उस घाटी के मध्य में उनको एक ही उम्मीद थी कि अब ईश्वर ही मदद करेगा। तो इस बात से लगता है कि उनका यकीन किस में है? ईश्वर में है। अब अगला पॉइंट है, all through the night Lencho thought only of his one hope, the help of God. पूरी रात लेंचो यही सोचता रहा, एकमात्र उम्मीद, और उम्मीद कहाँ से? सिर्फ ईश्वर से, जिसकी आंखें सब कुछ देखती है और तो और वो ये भी देख लेती है कि किसी के मन में क्या चल रहा है। God, he wrote, if you don't help me, my family and I will go hungry this year. ईश्वर, अगर आपने मेरी मदद नहीं करी तो मेरा परिवार और मैं इस साल हम भूखे रह जाएंगे। ये बात भी लेंचो ने पत्र में लिखी। इससे भी यह साबित होता है कि लेंचो को पूरा यकीन था ईश्वर में। He wrote to God on the envelope. उसने बाहर पत्र पर जो मतलब पत्र की जब शुरुआत उसने करी तो उसने क्या लिखा? टू गॉड, यानी कि ईश्वर को। Put the letter inside and still troubled went to, to town. यानी कि उसने पता भी बस, अब जाहिर सी बात है ईश्वर का पता उसने केवल सिर्फ क्या लिख दिया? टू गॉड, यानी किसको भेजना है? ईश्वर को भेजना है। तो यानी कि उसको पूरा यकीन है। फिर अगला है, God could not have had a mistake, ईश्वर गलती नहीं कर सकते हैं। Nor could he have denied Lencho what he had requested, कि ईश्वर ना तो गलती कर सकते हैं ना ही वो लेंचो को मना कर सकते हैं। इससे भी लगता है कि कुछ ज़्यादा ही यकीन है ईश्वर पर लेंचो को, ठीक है। फिर उसके बाद अगला जो, अ, सेंटेंस आया था हमारी बुक में, it said God of the money that I asked for only 70 pesos reached me, send me the rest since I need it very much. कि जब लेंचो ने पत्र फिर से पाया और उसमें पाया कि सिर्फ 70 रुपये आए हैं जबकि 100 रुपये मैंने ईश्वर से मांगे थे, तो उसके बाद वो एक और पत्र लिख, उसने लिखा और उस पत्र में उसने लिखा कि ईश्वर जो मैंने आपसे पैसे मांगे थे सिर्फ 70 रुपये ही मेरे पास पहुंचे हैं, बाकी भी बे-, भेज दो क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा इनकी ज़रूरत है। तो इससे भी लगता है कि ईश्वर पर बहुत अटल यकीन है उसको। अब अगला प्रश्न है, why does the post master send money to Lencho.
कि पोस्ट मास्टर ने धन या पैसे लेंचो को क्यों भेजे, क्यों भेजता है वो? Why does he sign the letter God, और उसने उस पत्र पर गॉड के रूप में साइन क्यों किया? तो देखिए, the post master in the story is a kind man, in the story is a kind man, कि जो पोस्ट मास्टर इस कहानी में बहुत ही दयालु व्यक्ति है। He is very impressed by the Lencho's faith in God, वो लेंचो के यकीन से बहुत ज़्यादा इंप्रेस था या इंप्रेस है। He does not want to shake his faith, वो नहीं चाहता था कि ये विश्वास उसका हिल जाए ईश्वर में। So he collects money from various sources and sends it to Lencho. उसने अलग-अलग स्रोतों से पैसे कलेक्ट करे, वो किसको भेज दिए, लेंचो को वो भेजता है। He signs the letter God, वो उस पत्र पर, अ, साइन भी किस प्रकार करता है, गॉड के रूप में। Because he wants to keep Lencho's faith in God intact, क्योंकि वो चाहता था कि लेंचो का जो यकीन है ईश्वर में वो बरकरार रहे। ठीक है, तो इस तरह से सारे क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं। तो जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करना है। Thanks for watching this video.